आज के वीडियो में वर्णांधता अर्थात colour blindness को समझाएंगे। तो देखिए वर्णांधता क्या होती है, तो वर्णांधता जो है ये लिंग sahlagn rog है, लिंग sahlagn rog होता है वर्णांधता, और इसे लाल हरा अंधापन भी कहा जाता है। लाल हरा अंधापन भी इसे कहा जाता है। अगर पूछा जाए लाल हरा अंधापन इसे क्यों कहा जाता है, तो देखिए जो वर्णांध व्यक्ति होते हैं, वर्णांध व्यक्ति जो होते हैं वे लाल व हरे रंग में भेद नहीं कर पाते, इसीलिए इसे लाल हरा अंधापन भी कहा जाता है। क्योंकि वर्णांध व्यक्ति यानी जिनमें वर्णांधता हो जाती है वे लाल व हरे रंग में भेद नहीं कर पाते, अंतर नहीं कर पाते या उसे पहचान नहीं पाते हैं लाल और हरे को, इसीलिए लाल हरा अंधापन इसे कहा जाता है। अगर इसके खोज की बात की जाए, लाल हरे अंधेपन की खोज किसने की, तो खोज वैज्ञानिक हॉर्नर ने, हॉर्नर थे वैज्ञानिक, इन्होंने सन 1876 में बताया था या लाल हरे अंधेपन का वर्णन किया था इन्होंने। और इसे प्रोटॉन दोष भी कहा जाता है, प्रोटॉन दोष भी कहते हैं। प्रोटॉन दोष क्यों कहते हैं पूछा जाए, कैलमस व कीटस इन वैज्ञानिकों ने बताया था, कैलमस व कीटस ने बताया था कि दो जीन होते हैं, दो जीन कौन कौन से, तो प्रोटेन व ड्यूटेन, ड्यूटेन ये जो दो जीन होते हैं ये वर्णांधता को कंट्रोल करते हैं, वर्णांधता को नियंत्रित करते हैं, नियंत्रित करते हैं, इसीलिए इसे प्रोटोन दोष कहा जाता है। कैलमस व कीटस ने बताया था, ये दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने बताया था कि दो जीन होते हैं जो प्रोटेन व ड्यूटेन जीन के नाम हैं, ये वर्णांधता को नियंत्रित करते हैं, इसीलिए इसे प्रोटोन दोष भी कहा जाता है, या इसे डेल्टोनिज्म भी कहते हैं, डेल्टोनिज्म भी इसे ही कहा जाता है, निज्म भी कहते हैं इसे। और आपको बता दें जो वर्णांधता है, वर्णांधता का जीन, वर्णांधता का जीन एक्स गुणसूत्र पर पाया जाता है, एक्स गुणसूत्र पर स्थित होता है।
जो वर्णांधता का जीन होता है ये कहां, पॉइंट बी नोटेड, एक्स गुणसूत्र पर, एक्स क्रोमोसोम पर स्थित होता है और वाई क्रोमोसोम पर या वाई गुणसूत्र पर इसका एलील नहीं पाया जाता है। वाई गुणसूत्र पर यह नहीं पाया जाता है, या कह लीजिए कि इसका एलील, एलील, एलील को युग्म विकल्पी भी कहा जाता है, युग्म विकल्पी हिंदी में। तो ये वाई गुणसूत्र पर इसका एलील या वर्णांधता का एलील वाई पर नहीं पाया जाता है, एक्स पर पाया जाता है। और आपको बता दें, हम सभी लोग जानते हैं कि पुरुषों में, पुरुषों में एक्स वाई तथा स्त्रियों में, स्त्रियों में एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। लिंग गुणसूत्र या सेक्स क्रोमोसोम पाए जाते हैं। पुरुषों में एक्स वाई, स्त्रियों में एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। अब देखिए, एक्स गुणसूत्र पर वर्णांधता का जीन स्थित होता है, वाई गुणसूत्र पर वर्णांधता का जीन स्थित नहीं होता है। इसीलिए जो स्त्री होती है, स्त्री के एक एक्स गुणसूत्र पर अगर है, एक गुणसूत्र पर इसका जीन है, तो वो वाहक होगी, वाहक होगी या कैरियर होगी। अगर स्त्री के दोनों गुणसूत्रों में से एक गुणसूत्र पर इसका जीन उपस्थित है तो वो वाहक होगी या कैरियर होगी। अगर दोनों पर उपस्थित है इसका जीन तो वो क्या हो जाएगी, वर्णांध हो जाएगी, यानी वो रोग से ग्रसित हो जाएगी। अगर दोनों पर उपस्थित है तो रोग से ग्रसित हो जाएगी। और अगर पुरुष में एक पर आ गया तो एक से ही, अगर पुरुष में एक पर ही वर्णांधता का जीन आ गया है तो वो एक से ही वर्णांध हो जाएगा या रोगी हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि पुरुष में एक एक्स लिंग गुणसूत्र पर वर्णांधता का जीन आने पर वो रोगी हो जाएगा, वर्णांध हो जाएगा, जबकि स्त्री में दोनों पर आएगा तभी वो रोगी होंगी। एक पर होने से वो क्या होगी, वाहक होगी, वाहक। चलिए अब कुछ उदाहरण आपको समझा देते हैं। देखिए, वर्णांधता या colour blindness का पहला उदाहरण है वर्णांध पुरुष और सामान्य स्त्री है। तो इसको किस तरह से बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है या एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। एक वर्णांध पुरुष का विवाह सामान्य स्त्री से होता है तो इनके पुत्र व पुत्रियों में इस रोग की वंशागति का रेखा चित्र द्वारा दर्शाइए, यानी इस रोग की वंशागति को रेखा चित्र के द्वारा दर्शाना है या स्पष्ट करना है, इस तरह से प्रश्न पूछते हैं। तो वर्णांध पुरुष है और सामान्य स्त्री है। अब पुरुष में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं, स्त्री में एक्स एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं। कहा गया है वर्णांध पुरुष है तो एक्स पर लगा दीजिए, क्योंकि वर्णांधता का जीन एक्स गुणसूत्र पर ही स्थित होता है और वर्णांध पुरुष है इसलिए एक्स पर सी लग जाएगा, यानी colour blindness लग जाएगी। तो ये हो जाएगा वर्णांध पुरुष, और ये सामान्य स्त्री है। आप देखिए, यहाँ पर स्पर्म को अलग निकाल लेंगे, यानी गैमीट को अलग निकाल लेंगे, तो एक्स ये सी हो जाएगा और वाई, फिर इसको भी अलग आप निकाल लीजिए एक्स और इधर भी एक्स ये हो जाएगा। आप क्या करेंगे, क्रॉस करवा देंगे और क्रॉस करवाने पर एक्स और colour blindness हो जाएगा ये, फिर ये वाला एक्स, फिर इसको इससे करवाएंगे तो colour blindness है और एक्स ये वाला आ जाएगा, फिर इसको इससे करवाएंगे तो एक्स और ये वाई आ जाएगा, फिर ये बचा हुआ है शेष, तो इसको इससे करवा देंगे तो एक्स और ये वाई हो जाएगा। तो देखिए इसमें ये एक ही एक्स गुणसूत्र पर colour blindness का जीन उपस्थित है और मैंने अभी आपको बताया था कि अगर एक पर ही उपस्थित है तो वो वाहक होगी और एक्स एक्स है तो पुत्री, वाहक पुत्री हो गई, ये भी वाहक पुत्री हो गई और ये सामान्य पुत्र हो गया क्योंकि colour blindness का जीन नहीं है, सामान्य पुत्र हो गया। तो देखिए अगर कोई व्यक्ति यानी वर्णांध पुरुष है और सामान्य स्त्री है, कोई वर्णांध पुरुष सामान्य स्त्री से विवाह करता है तो उसकी संतानें जो होंगी, संतानों में सभी पुत्रियां वाहक होंगी, यानी उस जीन की या वर्णांधता के जीन की वाहक होंगी सभी पुत्रियां और सभी पुत्र सामान्य होंगे। चलिए अगला उदाहरण देखते हैं। अब देखिए दूसरा उदाहरण है वर्णांध पुरुष और वाहक स्त्री है। तो अगर कोई वर्णांध पुरुष है वो वाहक स्त्री से विवाह करता है, कैरियर वोमेन से विवाह करता है, तो उसकी संतानें कैसी होंगी? तो पुरुष कैसा है, वर्णांध, तो पुरुष में एक्स वाई और स्त्री में एक्स एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं। अब पुरुष वर्णांध है यानी कि सी एक्स पर आ जाएगा, वाहक स्त्री है, इसका मतलब सी किसी एक पर आप रख दीजिए गुणसूत्र पर, क्योंकि वाहक है तो एक पर ही आएगा, या इधर भी आप रख सकते हैं। फिर आप देखिए गोला थोड़ा सा बना देंगे अच्छा लगने के लिए और यहां लिखेंगे वर्णांध पुरुष और वाहक यानी कैरियर स्त्री हो जाएगी। अब पुरुष के स्पर्म इधर आप निकाल लीजिए, इसके ओवम इधर निकाल लीजिए, चाहे आप गैमेट्स भी कह सकते हैं। तो एक्स वाई, ये एक्स, ये अब क्रॉस करवा दीजिए। तो क्रॉस करवाने पर इसको इससे जब करवाएंगे तो एक्स पर वर्णांधता का जीन उपस्थित है और फिर इसी को इससे करवाया जाएगा तो एक्स पर तो ये हो जाएगा और इधर भी ये हो जाएगा। फिर इधर एक्स वाई हो जाएगा और फिर इसी को इससे करेंगे तो एक्स और वाई हो जाएगा। तो देखिए ये एक पर है और स्त्री है, एक पर होगा तो केवल वाहक होगी, कैरियर होगी, वाहक पुत्री होगी। और यहाँ पर देखिए दोनों पर उपस्थित है, जब दोनों पर उपस्थित हो जाएगा और स्त्री के गुणसूत्र हैं एक्स एक्स तो वर्णांध हो जाएगा, वर्णांध पुत्री हो जाएगी और ये सामान्य पुत्र हो जाएगा और ये वर्णांध पुत्र हो जाएगा, क्योंकि पुरुष में एक ही आने, एक ही पर वर्णांधता के जीन आने पर वो वर्णांध हो जाता है। देखिए उदाहरण नंबर तीन है, सामान्य पुरुष है और वर्णांध स्त्री है। तो पुरुष में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं, स्त्री में एक्स एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं। पुरुष कैसा है? सामान्य है, तो सामान्य पुरुष लिख देंगे। स्त्री कैसी है? वर्णांध है, वर्णांध होगी तो दोनों पर लगेंगे सी, क्योंकि जब स्त्री के दोनों गुणसूत्रों पर जो लिंग गुणसूत्र होते हैं उस पर जब वर्णांधता का जीन होता है तभी वो वर्णांध होती है, वर्णांध स्त्री हो जाएगी। अब इसका स्पर्म इधर निकाल लेंगे, इसका ओवा इधर निकाल लेंगे, यानी गैमीट्स अलग अलग कर लीजिए आप। और फिर अलग करने के बाद क्रॉस करवाएंगे इसको इससे, ये बच्चा इसको इससे हो जाएगा और इसको इससे हो जाएगा। तो देखिए इसमें ये जो पुत्री आई है एक एक्स गुणसूत्र पर है तो ये वाहक पुत्री होगी, ये भी वाहक पुत्री होगी, ये वर्णांध पुत्र होंगे और ये भी वर्णांध पुत्र होगा। तो देखिए यदि कोई सामान्य पुरुष वर्णांध स्त्री से विवाह करता है तो उसकी जो पुत्रियां होंगी वो सभी पुत्रियां उस जीन की वाहक होंगी और सभी पुत्र वर्णांध होंगी। फिर अगला उदाहरण है, सामान्य पुरुष तथा वाहक स्त्री अगर विवाह करते हैं, सामान्य पुरुष अगर वाहक स्त्री से विवाह करता है तो उसकी संतानें कैसी होंगी। तो देखिए पुरुष सामान्य है तो एक्स गुणसूत्र हो जाएगा, सामान्य पुरुष लिख देंगे। वाहक स्त्री है और वाहक है तो एक ही गुणसूत्र पर होगा जीन, वाहक स्त्री है। अब इनके गैमीट्स को अलग निकाल लेंगे, इसके भी गैमीट्स को अलग निकाल लेंगे और क्रॉस करवा देंगे। तो ये एक्स एक्स हो जाएगा, इसको इससे क्रॉस करवाएंगे तो एक्स और colour blindness आ जाएगी, और फिर इसको इससे करवाएंगे, इस तरह से आ जाएगा। तो देखिए ये सामान्य पुत्री होगी, ये वाहक पुत्री होगी क्योंकि एक पर उपस्थित है, ये सामान्य पुत्र होगा और ये वर्णांध पुत्र होगा। तो इस प्रकार से अगर कोई सामान्य पुरुष वाहक स्त्री से विवाह करता है तो उसके जो 25% पुत्र हैं वो नॉर्मल होंगे, 25% पुत्र नॉर्मल होंगे और 25% जो पुत्रियां हैं वो नॉर्मल होंगी, 25% पुत्रियां भी नॉर्मल होंगी और 25% वाहक होंगी, कैरियर होंगी डॉटर्स, और 25% पुत्र colour blindness होंगे। तो आशा है आप सभी लोगों को ये सभी एग्जाम्पल और colour blindness यानी वर्णांधता अच्छे से समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।